नमस्कार दोस्तों, kanoon ka darwaza चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस एपिसोड में मैं आप सभी को जानकारी दे रहा हूं कि माता-पिता को मेल में ला करके ज़मीन यदि कोई एक भाई रजिस्ट्री करा लेता है तो वह कहाँ तक उचित है, कहाँ तक जायज़ है। दोस्तों, समाज में इस तरह की ढेर सारी घटनाएं घट रही है कि जहाँ दो भाई है, तीन भाई है, तो उसमें से जो एक चालाक भाई है, जो उनकी पत्नी चालाक प्रवृत्ति की है, वह माता-पिता को अपने मेल में ला करके दूसरे भाई के विरुद्ध उसे भड़का करके और उसके हिस्से की ज़मीन को माता-पिता द्वारा रजिस्ट्री करा लेता है। लेकिन इस वीडियो के माध्यम से मैं ऐसे माता-पिता को आगाह करना चाहूँगा कि अपने संतानों के बीच भेदभाव न करें और यदि कुछ ऐसी विषम परिस्थिति है जो आप ऐसा करने के लिए मजबूर हैं तो फिर आपको यह ध्यान रहना चाहिए कि जो संपत्ति आपने स्वयं से खरीदा है, अपनी कमाई से खरीद किया है, या माता के नाम से अगर कोई ऐसी संपत्ति है, ऐसी ज़मीन है जो उन्होंने स्वयं अर्जित किया हुआ है और वह स्त्री धन है, तो इस तरह का जो संपत्ति है उसका वह पूर्ण स्वामित्व उन्हें प्राप्त है, राइट टाइटल प्राप्त है। और इस तरह की भूमि को वह अपने स्वेच्छा अनुसार दानपत्र कर सकती है, रजिस्टर्ड सेल डीड बना सकती है या फिर विल कर सकती है। परंतु ऐसी कोई भूमि जिसका कि पिता जमाबंदी रैयत है, उनके नाम से लगान रसीद ऑब्टेन हो रहा है, परंतु वह पुश्तैनी जमीन है, बाप दादे की संपत्ति है, तो हिंदू लॉ के मुताबिक पुश्तैनी जमीन में जितना अधिकार पिता का होता है उतना ही अधिकार उसके पुत्र या पुत्रियों का भी होता है। तो ऐसी परिस्थिति में जमाबंदी रैयत होने की हैसियत से यदि कोई भाई यह समझ लेता है कि पिता के नाम से लगान रसीद निर्गत हो रहा है तो वह उस भूमि का भूस्वामी है, वास्तविक भूस्वामी है, तो ऐसा समझना गलत है। पुश्तैनी जमीन का पूर्ण स्वामित्व उन्हें तब प्राप्त होता है जब अपने पुत्रों के बीच, संतानों के बीच या फरीकों के बीच जमीन का बंटवारा कर लेता है और बंटवारा करने के बाद उनके हिस्से में जो भूमि प्राप्त होती है उसे वह किसी एक पुत्र को या अपने इच्छा अनुसार पुत्री को या किसी अन्य व्यक्ति को या किसी धार्मिक संस्था को गिफ्ट डीड या सेल डीड बना सकते हैं। परंतु जमाबंदी रैयत होने का मतलब यह नहीं है कि उनको पूर्ण भूस्वामित्व प्राप्त है। पुश्तैनी जमीन का लगान रसीद निर्गत होने के बावजूद उनका राइट राइट टाइटल पूर्णतः नहीं बनता है। तो ऐसी परिस्थिति में यदि पुश्तैनी जमीन को किसी एक पुत्र के बहकावे में आकर के माता-पिता उन्हें जमीन रजिस्ट्री कर देते हैं या दान पत्र कर देते हैं, तो इस तरह का जो सेल डीड है उसे पीड़ित व्यक्ति द्वारा न्यायालय में चैलेंज किया जा सकता है और इस तरह के सेल डीड को, इस तरह के गिफ्ट डीड को, इस तरह के विल को नल एंड वॉइड घोषित कराया जा सकता है। और इस तरह से आप वाद विवाद के चक्कर में फंस सकते हैं और आपको आर्थिक मानसिक क्षति हो सकती है और आपकी प्रतिष्ठा भी दाग लग सकता है। तो दोस्तों, इस संदर्भ में मैंने पहले भी वीडियो दिया था और आज भी मैं आपको आगाह कर रहा हूं कि पुश्तैनी ज़मीन पर दोनों का अर्थात पिता और पुत्र का समान अधिकार होता है। तो आज के इस एपिसोड में बस इतना ही कहना चाहूँगा। फिर अगले कानूनी वीडियो का आप इंतज़ार करें और अंत में आपसे कहना चाहूँगा कि यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब अवश्य कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। और यदि इस तरह के वीडियो, इस तरह की सलाह आपको पसंद आते हैं तो इस वीडियो को लाइक अवश्य करें। धन्यवाद।